हे गाइस, facebook का एक नया अपडेट आया है। अगर आप लोग इस अपडेट को ध्यान से नहीं समझते तो आप लोग facebook से एक भी पैसे नहीं कमा पाओगे। मैं हूं आप लोगों का भाई शायन, आ चुका हूं एक और नए वीडियो के साथ। तो गाइस, अगर आप लोग जैसे facebook पे In Stream Ads की यहाँ पे जाते हो तब आप लोगों को कुछ इस तरीके का एक नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है आपको स्क्रीन पे। तो इस नोटिफिकेशन का क्या मतलब है एंड ये नोटिफिकेशन आप लोगों को क्यों देखने को मिल रहा है, तो चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो आप लोग जैसे In Stream Ads को ओपन करते हो आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का एक नोटिफिकेशन आता है। यहाँ पे क्या लिखा है आप लोगों को इसे ध्यान से समझना पड़ेगा। Terms update for In Stream Ads effective October 6. If you don't follow the terms for In Stream Ads, अगर आप In Stream Ads के ये जो टर्म्स है इन्हें फॉलो नहीं करते, you may not be eligible to receive any pay out for In Stream Ads. तो क्या होगा कि आप In Stream Ads से कोई भी पे आउट एक्सेप्ट करने के लिए एलिजिबल नहीं रहोगे, मतलब आप In Stream Ads से एक भी पैसा नहीं कमा पाओगे, आपका मेहनत पूरा ज़ाया जाने वाला है। तो क्यों होता है ये मैं आप लोगों को बताता हूँ और इस जो टर्म्स, टर्म्स है इनमें क्या है। तो गाइस, आप सभी को पता होगा आप लोगों को In Stream Ads से अपने पेज या प्रोफाइल को मोनेटाइज करने के लिए आप लोगों को रेगुलर वीडियो अपलोड करना पड़ता है। उसके बाद आप लोग जैसे क्राइटेरिया को कंप्लीट करते हो तो आपका जो पेज या प्रोफाइल है वो In Stream Ads से मोनेटाइज हो जाता है। मगर उसके बाद क्या होता है कि आपका जो वीडियो है उसके ऊपर ऐड चलता है और उससे जितना भी अर्निंग होता है उसका 55% facebook आपको देता है और 45% facebook खुद रखते हैं। मगर अब ऐसा नहीं होने वाला। अक्टूबर 6 से facebook ये डिसाइड करेगा कि आपको कितना परसेंट अर्निंग का कितना परसेंट आपको दिया जाएगा और अर्निंग का कितना परसेंट facebook खुद रखेगा। facebook चाहे तो सिर्फ आपको 1% भी दे सकते हैं, ये आपको कुछ भी पैसे नहीं दे सकता। और अगर facebook चाहे तो आपको 60% या 70% अर्निंग का दे सकता है। तो facebook ये खुद डिसाइड करेगा। तो यही था नया अपडेट। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। चैनल पे ना तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट जरूर करना है।